अमाँ हम ट्राउज दिजैन बनाएगे कि ही जल्दी से बनने वाल इर्जैन से इसके लिए हम सबसे पहले ट्राउज के मोरी की लान्थ कर लेगे लिए मेज भी लींद 11 Pin 24 इंक King की Rob क Friday लिएAssa के विभ Well बनाने के लिए भी मार करेंगे कि अधी लाइन खेच लेंगे तेनों निशानों को मिलाते होगे और एक आधे इंच की लाइन दूसरी दरब भी खेच लेंगे और अपने जेव आधे इंच वाइन से पॉइंट टू इंच उपपर एको लाइन खेचेंगे अब हमें इस तरह से गोल डखन रखना है और इससे बोल डिजान बना लेना है अब हमें इस गोलाई को कट कर देना है इस तरह हमने पूरी डिजान कट कर लिया है अब बेच से हमें इसे कट कर लेंगे और हमें इसे पैंट के फैब्रिक पे रखके आइरन से प्रेस कर लेनी है तो यह मैंने पैपर पिस्टिंग को प्रेस कर लिया है और हमें दोनों साइड में आदा इंच का गीप रखते हुए कट कर लेना है बराबर गीप रखते हुए इसे मार्किंग करेंगे और फिर कट कर लेंगे पैंट की राइट साइड लेनी है इसको पीन अप कर लेना है अच्छे से इस तरह में डिजयन को पिन अप कर लेंगे और पेपर पेस्टिंग के किनारे किनारे पर लगा देंगे गोलाई में मशीन को उठाते हुए लगानी है कॉनर अच्छे से बना लेना है इसी तरह में पूरी डिजयन में लगा लेंगे तो यह मैंने पूरे में सिलय लगा लिए है पिस्टिंग पे एक्स्ट्र कपड़ा है अब इसे फोल्ट कर देना है अंदर की साइड में और इसके उपर सिलय चला लेंगे अब सेंटर में कट लगा लेंगे सबी गोलाई की बीच में और अब हमें गोलाई में भी चुट चुट कट लगा लेंगे कट लगाने के बाद ही एजिली गोलाई अच्छे तरफ फोल्ड हो जाएगी अब हमें रेजयन को निकाल लेना है इस तरह से और यह मैंने पूरी रेजयन निकाल लिया अब हमें इसे प्रेस कर लेना है तो यह मैंने प्रेस कर लिया है प्रेस करने के बाद में इसे प्रेस करने के बाद में पैंट के अंदर के साइड में अब हमें पेपर पेस्टिंग पे किनारी की सिलाई चला लेनी है और यह मैंने पूरी सिलाई लगा ली है और इसी तरह से हमने दूसरी साइड भी मूरी तयार कर लिये दूसरी तरह मूरी पर भी हमें अंदर की साइड में सलाई लगानी है तो इस तरह से हमारी दोनों मूरी बनके रेडी है और अब हमें पैंट को फिटिंग करना है तो फिटिंग करने के लिए पैंट को रुटा रखेंगे तो मूरी की विर्थ हम चैंच रखेंगे तो हमें चैंच में निशान लगाना है तो इस तरह हमने पैंट को फिटिंग कर लिया है इस तरह से हमने बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही सुन्दर मुरी डिजन बनाके रेडी कर लिए हैं